टायर इसमें है अस्सी सौ सत्रह और उसके आपको मैं आई होप दिखा चुका हूँ नब्बे है। Hello guys, welcome back to my YouTube channel Tech Biker. कैसे हो आप सभी? आई होप आप सब अच्छे होंगे, बिल्कुल सेफ होंगे। तो आज हमारे पास दो बेहतरीन सी बाइकें खड़ी हैं और 125 कैटेगरी में जिन्होंने एकदम तहलका मचा रखा है। एक तो है भाई काफ़ी टाइम से चली आ रही है raider 125 और दूसरी है न्यूली लॉन्च Xtreme 125। तो आज की वीडियो में हम आपको ये बताना चाहेंगे कि आपको कौन सी बाइक लेनी चाहिए, रेडर लेनी चाहिए या नई नवेली Xtreme 125 लेनी चाहिए। तो जल्दी से मैं कैमरे के पीछे चलता हूँ, प्रॉपर comparison को स्टार्ट करता हूँ। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि भाई अगर आप लोगों ने मुझे इंस्टा पे फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ इंस्टा पे फॉलो कर लो और अपना वहाँ पे भी प्यार दिखाओ। भाई ये खड़ी है 125 सीसी की दो बेहतरीन सी बाइक, दो परफेक्ट कॉम्पिटिटर कह सकते हो। बट एक चीज़ आपको लुक में ही देख के समझ में आ चुका होगा, इसलिए मैंने सामने सामने रख दिया कि आप लोग लुक देख के ही समझ जाओ। वो थोड़ी सी फैमिली ओरिएंटेड है रेडर और ये थोड़ी सी यंग राइडर के लिए बनाई गई है। वो कैसे पता चल रहा होगा आप लोग को, दोनों की सीट पे गौर करो। इसकी सीट फ्लैट टाइप की दे रखी है, उसकी सीट उठी हुई है। तो आप समझ सकते हो कि फैमिली वालों को एक्सट्रीम में प्रॉब्लम हो सकती है, बट रेडर में ऐसा नहीं होगा। रेडर में कोई भी मतलब आप अपनी वाइफ को, गर्लफ्रेंड को, फादर को, मदर को, दादी को, सबको बैठा सकते हो। इसमें थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा कि आप किसको बैठाओगे। तो भाई आप 125 सीसी की जो बाइक लेता है ना, वो थोड़ा सा देखता भी है कि हमें फैमिली ओरिएंटेड चाहिए या ज़्यादातर फैमिली ओरिएंटेड ही 125 लेते हैं। तो हीरो थोड़ा सा यहाँ पे हल्का सा पीछे रहा है, बट जो यंग राइडर्स हैं, जो स्कूल गोइंग या कॉलेज गोइंग वाले, उनके लिए भाई स्पोर्टी लुक तो देता ही हीरो। बट येलो कलर बड़ा चमक रहा है इसका। तो अब ज़रा सा पास से चलते हैं, एक एक चीज़ पे प्रॉपर फोकस करते हैं और बताते हैं कि कौन सी आपको लेनी चाहिए, कौन सी किसके लिए है। तो सबसे पहले तो भाई ये बम्बल भी देख लो अपनी, हेड इसका काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है। तीन एलईडी आपको देखने को मिल जाएंगी यहाँ पे, एक दो तीन। और इसको करता हूँ ऑन। इसके डीआरएल बड़े ख़तरनाक लगते हैं रात में, देख लो ये पूरा जल रहे हैं, जो कि काफ़ी मस्त लगते हैं। इसको करते हैं ऑन, ये देखो यहाँ पे इसके डीआरएल दे रखे हैं, यूनिक से एकदम अलग लगते हैं इसके डीआरएल। ये देखो ये इसके डीआरएल ऑन हो गए। इसमें आपको एलईडी इंडिकेटर देखने को मिल जाएगा छोटा सा, और ये अगर टच होगा तो टूटेगा नहीं, फ्लेक्सिबल है। इधर दिखाता हूँ मैं आपको रेडर का हाल। इसमें आपको नॉर्मल इंडिकेटर है, ये भी हार्ड वाले हैं, तो अगर ये हल्का सा ऐसे टच हुए ना तो ये बोल जाएंगे। और ये थोड़ा सा देखो आप कैसा लुक आ रहा है, इसका लुक देखो आप लोग कैसा आ रहा है। एक चीज़ और नोटिस करना है आपको, इसके सस्पेंशन देखो कितने पतले से हैं, कुछ ज़्यादा ही पतले हैं, बट 37 mm की इतने चंकी से इतने चौड़े हैं ना, मस्त लगते हैं। और एक ब्रांडिंग देखो आप लोग, एबीएस की ब्रांडिंग है, यहाँ पे कोई ब्रांडिंग नहीं है, इधर देखते हैं कुछ है तो कोई भी ब्रांडिंग नहीं है। ये आती है कॉम्बी ब्रेकिंग के साथ, ये चीज़ है इसमें कि आगे वाला भी ब्रेक लेते हो तो पीछे वाला भी हल्का हल्का लगता है, तो ये चीज़ है। बट भाई ये सिंगल चैनल एबीएस के साथ आती है एक्सट्रीम में देखो, और डिस्प्ले का साइज भी देखो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। आप लोगों ने राइड व्यू नहीं देखा तो देखो, ब्रेकिंग इसकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, मतलब लगता नहीं है कि 125 सीसी की ये बाइक है जिस हिसाब की इसकी ब्रेकिंग है। यहाँ पे रिफ्लेक्टर है, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है कि मतलब साइड से कोई बाइक आएगी ना, कोई भी लाइट पड़ेगी तो वो जल जाएंगे। यहाँ पे कोई भी ब्रांडिंग ब्रांडिंग नहीं की गई है। और एक चीज़ काफ़ी अच्छा है, ये जो वायर है ना, इसके लिए क्लिप लगा रखी है कि ये वायर यहाँ से चले आएंगे। हल्का सा साइड में आते हैं तो ये रहा इसका इंजन। 180 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको एक्सट्रीम में देखने को मिल जाएगा। इसमें किक भी आती है और जो पावर देती है 11.55 PS की पावर, 10.3 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिल जाता है। अब आते हैं भाई रेडर पे, साइड से स्टार्ट करते हैं। पेटल डिस्क देखने को मिल जाएगा 240 mm का, यहाँ पे कोई भी ब्रांडिंग नहीं की गई है। टायर इसमें है 80 100 17 और उसके आपको मैं आई होप दिखा चुका हूँ 90 है, 90 90 17। तो टायर इसके थोड़े से पतले हैं, उसके हल्के से आपको चौड़े देखने को मिलेंगे। डिस्क इसकी पेटल है लेकिन छोटी है। उसके बाद भी देखो यहाँ पे भी है यार, इसमें भी क्लिप, मुझे लगा केवल हीरो ही दे रहा है, मैंने ध्यान नहीं दिया। उसके बाद ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूँ तो 180 mm का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाएगा इस बाइक में, लेकिन आपको किक देखने को नहीं मिलेगी, किक नहीं आती है। बट ये देखो इंजन पे कवर दे रखा है प्लास्टिक का, ये मैंने नहीं देखा, ये टीवीएस ही करता है ये सब चीज़ें कि पैर ना जले ज़्यादा आपके। बाकी इंजन वगैरह तो दोनों का मतलब उतना ही चौड़ा साइज वगैरह दोनों की सेम ही है इंजन की। देखो आप लोग एक्सट्रीम की देखो, इसकी देखो, और यहाँ पे भाई आपका मतलब कवर दे रखा है ब्रेक वाले पे। दोनों ही बाइकों में आपको 5 स्पीड का गियर बॉक्स देखने को मिल जाएगा, तो 125 सीसी के हिसाब से काफ़ी अच्छा है। दोनों में सिमिलरिटीज़ भी काफ़ी सारी है, मतलब पावर भी आसपास ही है। अब रेडर की बात करूँ तो 124 सीसी का इंजन आता है और ये जो पावर प्रोड्यूस करता है वो अप्रॉक्स 11.38 PS की पावर, बट जो टॉर्क है वो ज़्यादा है इसमें 11.38 या कुछ टॉर्क है, मतलब 11 पॉइंट का टॉर्क देखने को मिलेगा। उसमें आपका 10.2 ही का टॉर्क देखने को मिलता था, तो इसमें टॉर्क हल्का सा ज़्यादा है। बट जब दोनों का आप चलाओगे ना तो आपको सिमिलरिटीज़ ही देखने को मिलेंगी। हाँ हल्का सा मे बी रेडर में आपको थोड़ा सा भारीपन देखने को मिल जाए या वाइब्रेशन हल्के से ज़्यादा देखने को मिल जाएंगे, तो वाइब्रेशन टेस्ट भी दोनों ही बाइकों का आ जाएगा। बाकी 180 mm का ग्राउंड क्लियरेंस तो है ही। एग्जॉस्ट देख लो, इसका थोड़ा सा बड़ा है, उसका एकदम शॉर्ट सा है, स्पोर्ट बाइक टाइप वाला एग्जॉस्ट बनाया गया है। सीट की बात करूँ तो सीट मुझे देखनी है, इस कुशनिंग है, इसकी भी अच्छी है, पीछे वाली भी, दोनों कुशनिंग तो अच्छी हैं, लेकिन मुझे हीरो की कुशनिंग थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी लगी। हीरो की कुशनिंग ज़्यादा अच्छी है, तो कुशनिंग के मामले में, सीट की कुशनिंग के मामले में हीरो हल्का सा बाजी मार जाता है। बट ये जो टैंक है ना, ये है टेन लीटर का, हीरो में भी, रेडर में भी आपको टेन लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाएगी। इसलिए मैं कहता हूँ सिमिलरिटीज़ है, इसमें भी सिंगल हॉर्न है, उसमें भी सिंगल हॉर्न है, बट हीरो का हॉर्न थोड़ा सा ज़्यादा लाउड है। अब इसको करते हैं ऑन, मीटर देखते हैं। इसका मीटर एकदम पिद्दू सा है, डे में मतलब आपको जब ज़्यादा धूप पड़ेगी ना प्रॉब्लम हो सकती है, काम भर की सारी चीज़ें बताता है। मतलब यहाँ पे भाई गियर बताएगा आपका, टाइम बताएगा, ट्रिप है, सब कुछ काम भर का बताता है, बट उसमें थोड़ा सा ज़्यादा है। लेकिन ये देखो एक ही बटन से ऑन ऑफ स्टार्ट सब यहाँ से हो जाएगा। यहाँ पे इंडिकेटर के लिए ये हज़ार दे रखा है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। हॉर्न है, अपर डिपर है, पास है, तो ये सब आपको स्विचेस इसमें देखने को मिल जाते हैं। बात करें हैंडल की, तो हैंडल लाइट वेट है, कंफर्टेबल है, आपको लॉन्ग राइड में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, एकदम अपराइट होकर आप लोग इसमें बैठ सकते हो। अब आते हैं रेडर पे। एक तो ये जो आर बना है अच्छा लगता है, और इसका जो मीटर है ना भाई, ये देखो आप लोग, अभी ऑन करूँगा तो ये देखो, ये जो हॉर्स बनता है पूरा डिज़ाइन है ना, ऑनेस्टली बताऊँ काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। एकदम बड़ा सा मीटर है, आप इसको अपने फ़ोन से भी कनेक्ट कर सकते हो। दोनों ही बाइकों में side stand cut off sensor भी मिल जाता है, ये बता दूँ तो इसको फ़ोन से कनेक्ट कर सकते हो, दिखने में काफ़ी अच्छा है, मतलब रिच फील देता है। और एक चीज़, ये जो लीवर्स है ना, ये अपाचे बड़ा अच्छा करता है, ये सिल्वर देता है, देखो तो दूर से चमकते हैं, उसके देखो इसके देखो, तो ये मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छे लगते हैं। अब आपको अच्छे लग सकते हैं, नहीं लग सकते, ये आपके ऊपर है। उसके बाद यहाँ पे मोड चेंज करने का एक ही बटन से ऑप्शन दे रखा है, इको स्पोर्ट, यहाँ से आप कर सकते हो। एक बटन यहाँ से स्टार्ट होगी बाइक, ये आपको मीटर यहाँ से सेट कर सकते हो, जो भी काम करना हो मीटर में। यहाँ से भी ये ब्लूटूथ के लिए दे रखा है, ये है टर्न के लिए, ये हॉर्न है, ये अपर डिपर है, ये पास है। इसमें हज़ार्ड लाइट का स्विच आपको देखने को नहीं मिलता है, हज़ार्ड देते तो काफ़ी अच्छा था। बट यहाँ पे एक चीज़ अच्छी है कि ये चार्जिंग पोर्ट दे रखा है, तो ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे कि चार्जिंग पोर्ट आपको बाइक में देखने को मिलेगा। स्मार्ट एक्स कनेक्ट टेक्नोलॉजी है, तो आप इसको अपने फ़ोन से ईजिली कनेक्ट कर सकते हो। उसके बाद पीछे आते हैं, थोड़ा सा सीट की बात करते हैं, तो देखो भाई दोनों की राइडर वाली सीट इक्वल है, कोई डिफरेंस नहीं है। बट जो प्लेन वाली है ना, इसमें प्लेन ज़्यादा कंफर्टेबल है। एक तो इसकी सीट भी चौड़ी है, लंबी भी है, और इसकी हाइट भी ज़्यादा नहीं है। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा एक्सट्रीम में गड़बड़ हो जाता है। देखो चौड़ी तो है, लेकिन ये ऐसे शेप में आई है तो ये पतली हो जाती है, लेकिन उसकी चौड़ी है, तो सीट के मामले में राइडर प्लेन कंफर्ट में तो राइडर जीत जाएगी और ये थोड़ा सा पीछे रह जाएगी। एग्जॉस्ट देख लो आप लोग, इसका पिद्दू सा एग्जॉस्ट है। और एक चीज़ है, आपको टायर का साइज चेक करा तो 120 80 17 इसमें टायर देखने को मिल जाएगा। रेडर का चेक करते हैं कि टायर का साइज क्या है। हम आते हैं साइड में, इसका इनो पतला ही होगा। कहाँ गया, कहाँ गया इसका टायर? 100 90 17। तो भाई टायर तो काफ़ी ज़्यादा पतला हो गया भाई, 120 देना चाहिए था मुझे लगता है।
नॉर्मल इंडिकेटर है, ये एलईडी टाइप का है। तो देखो यहाँ पे एलईडी है, ये नॉर्मल है, ये रिफ्लेक्टर यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ पे नंबर लगेगा। ये पूरा प्लास्टिक का सेक्शन है। तो वही मैं कह रहा हूँ, ये फैमिली ओरिएंटेड बाइक है, देख रहे हो पूरा इसका design look family oriented type का ज़्यादा है, बट इसका यंगस्टर के लिए इसको पूरा स्पोर्टी बनाने की कोशिश की गई। जैसे एक चीज़ काफ़ी अच्छा हीरो ने किया है, आपको मैं दिखाता हूँ, लोग इसके लिए पैसे देते हैं। व्हील कवर, ये देखो यहाँ पे व्हील कवर देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। बट दोनों ही बाइकें अपनी अपनी जगह पे काफ़ी अच्छी हैं। कौन सी किसको लेनी चाहिए ये मैं कैमरे के सामने आके बताऊंगा। रेडर का प्राइस तो मुझे पता ही है, जो टॉप मॉडल है एक्स कनेक्ट वाला, एक लाख पच्चीस हज़ार। हीरो का मैं लिख दूंगा कि क्या प्राइस है। बाकी अगर कुछ भी मिस हो रहा तो प्लीज़ कमेंट करके मेरे से पूछ लेना। तो भाई दोनों ही बाइकों के ना मेन मेन चीज़ें बता दी मैंने। अब आते हैं देखो मेन चीज़ पे, लेनी कौन सी किसको चाहिए। माइलेज की बात करें तो मुझे जहाँ तक लगता है कि एक्सट्रीम जो है ना वो हमारी विनर होगी। एक तो कंपनी भी क्लेम कर रही है 66, तो मुझे लग रहा है कि ये 66 60 दे देगी आराम से। और रेडर की बात करें तो ये भी 55 टू 60 देगी, इसलिए मैंने कहा कि हल्का से ही चांसेस हैं कि ये माइलेज के मामले में विनर हो सकती है। ऐसा नहीं कि आप रेडर से भी नहीं निकाल सकते, आप रेडर से भी 60 प्लस निकाल सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको एकदम आराम से चलाना होगा और वहाँ पे ये थोड़ा सा और ज़्यादा ही देगी। तो अब आते हैं और जो सेकंड चीज़ है, फैमिली ओरिएंटेड बाइक कौन सी है। तो मेरे हिसाब से अगर फैमिली ओरिएंटेड की देखोगे तो वो है रेडर। आपको एकदम अच्छी मतलब सीटिंग कंफर्ट मिल जाएगा, कुशनिंग भी अच्छी है, प्लस सीट भी चौड़ी है, तो फैमिली के लिए तो ये मुझे थोड़ी सी ज़्यादा सूटेबल लगी। बट यंगस्टर को कौन सी लेनी चाहिए, जो न्यू राइडर है, न्यू बाइकर है उनको, तो भाई अगर आपको स्पोर्टी बाइक चाहिए, माइलेज के साथ चाहिए, तो आंख बंद करके आप एक्सट्रीम को ले सकते हो। देख के बिल्कुल भी नहीं लगता कि ये 125 सीसी की बाइक है। पावर भी देखो दोनों के comparison में पावर भी अप्रॉक्स दोनों की सेम है। ऐसा नहीं कि इसमें बड़ी ज़्यादा आपको पावर मिल जाएगी, इसमें बड़ी कम पावर मिल जाएगी, तो पावर अप्रॉक्स सेम है। ऑन पेपर भी सेम है, ऑन पेपर भी ज़्यादा अंतर नहीं है पावर में, और रियल लाइफ में भी ज़्यादा अंतर नहीं है। हाँ ये हल्की है, ये 123 केजी की है, ये 137 केजी की है, लेकिन 137 केजी की है ना, चलाने में मज़ा आता है, स्टेबल रहती है। ऐसा नहीं है कि ये स्टेबल नहीं रहती, लेकिन ये थोड़ी सी ज़्यादा स्टेबल रहती है। तो यंगस्टर के लिए तो भाई आग बंद करो, इसको उठा लो, कोई दिक्कत नहीं है। और सबसे बड़ा जो इसका प्लस पॉइंट है ना भाई, जो एक फैमिली वाला भी इसको कंसीडर करने पे मजबूर हो जाएगा, वो है सिंगल चैनल एबीएस का। भाई एबीएस एक तरीके से कह सकते हो लाइफ सेविंग फीचर्स है, मतलब ये होना ही चाहिए बाइक में, सिंगल चैनल ही दे दो, लेकिन दो। आई होप कि टीवीएस जल्दी से ये चीज़ सीख जाए, अपनी रेडर में दे दे। अगर इसमें 125 में अगर सिंगल चैनल एबीएस आया तो फिर तो भाई कंपटीशन नेक्स्ट लेवल का हो जाएगा। फिर तो बस एक ही चीज़ होगी, फैमिली यंगस्टर। ऐसा नहीं इसको यंगस्टर नहीं ले सकते हैं, बट ये थोड़ा सा यंगस्टर के लिए हल्की सी ज़्यादा है, क्योंकि एक तो नई बाइक है, एजेस वगैरह स्पोर्टीनेस थोड़ी सी इसमें ज़्यादा है। बट ओवरऑल दोनों ही बाइकें मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी, आपको भी अच्छी लगी होंगी। बट जैसे अगर आप मेरे से पिक मेरे से पूछोगे मैं कौन सी लेता, तो अगर मैं अपने लिए लेनी होती तो टू बी ऑनेस्ट एक्सट्रीम लेता, जिसका सबसे बड़ा रीज़न होता सिंगल चैनल एबीएस का। और प्राइस इसका आप सभी को पता है 125 ऑन रोड है, इसका एक पंद्रह एक बीस है वो मैं लिख दूंगा। सो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, comparison अच्छा लगा। बैकग्राउंड से थोड़ी सी हवा की नॉइज़ आ रही होगी तो भाई उसके लिए सॉरी, क्योंकि बड़ी मुश्किल से बाइक मिलती है और हवा चल रही है तो कुछ कर नहीं सकते। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, keep loving and keep supporting guys.